दोस्तों मीसो पर आप अपना सिप्ड ओडर कैसे कैंसिल कर सकते हैं यहाँ पर मैं आपको लाइप प्रूप सिप्ड ओडर कैंसिल करके दिखाऊंगा और एक ओडर वो भी कैंसिल करके दिखाऊंगा जो सिप्ड नहीं है तो दोनों ही तरीके में बता दूगा देखिए सिप् ओडर आ जाएंगे ठीक है तो यहां पर मैं सबसे पहले उस ओडर को कैंसिल करेंगे दिखाऊंगा जो अभी तक सिप नहीं हुआ है सिपड का मतलब होता क्या है देखिए समझेए सिपड का मतलब है कि आपका ओडर पैक हो गया और ट्रांसपोर्ट गाड़ी में भी वह लोड हो गया है आपके पास चलने के लिए निकल पड़ा है तो अब यहां पर देखिए यह पहला ओडर मैंने क्लिक किया तो यहां पर देख सकते हैं आप ओडर अभी सिप नहीं हुआ है ठीक है तो यहां पर हमें कैंसिल का ओप्सन यहां पर देखने को मिल रहा है कैंसिल ओडर क क्योंकि अभी यह सिप नहीं होए अगर यह सिप और बटन हो जाता है तो हमें आग कैंसेल का बटन है जो यह गंसेल कर सकते हैं तो कैंसेल होगा है और यहां पर पूसर है select region for cancellation तो यहाँ पर उत्र है कि आप कोई region दे दीजे कि क्यों cancel करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप कुछ भी add to add इन में से कोई भी एक शीज को click कर देना order by mistake अगर यहाँ पर लिखना चाहते हैं तो optional को लिख भी सकते हैं नहीं तो आप छोड़ सकते हैं order by mistake cancel product पर किलिक कर देना तो आपका जो order है cancel हो जाएगा तो आप देख सकते हैं सिपड सून और यहाँ पर यहाँ पर हमारा cancel हो चुका है तो आप देख भी सकते हैं अब यहाँ से मैं करता हूँ back और भाई आपको यहाँ पर जो है मिल रहा है तो आप इसे normal यहाँ से cancel नहीं कर सकते हैं यहाँ पर इस पर आप cancel करने का दो तरीका है या तो आप customer care से बात करके cancel करिए वो तो मैं आपको नहीं बता हूँ गो customer care वाला तरीका क्योंकि थोड़ा लंबा वीडियो हो जाएगा ठीक है दूसरे तरीका है कि जब यह order आपकी location में आ जाएगा तो delivery वह आपको call करेगा और उस call पर ही आप बता देना कि भाई यह मुझे order आप नहीं चाहिए तो वो उसके बाद इसे खुद ही cancel कर देगा आप से OTP password बुचेगा और order को cancel कर देगा तो दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी कितनी informative रही कमेंट करके जरूर बता देना वीडियो पसंद आए लाइक कर देना चैनल पर पहली बार है सब्सक्राइब जरूर कर लेना